Coach number C9 seat number 50 पर एक यात्री की तबीयत खराब है। यदि कोई डॉक्टर साहब या डॉक्टर साहिबा यात्रा कर रही हो तो कृपया करके उनको देखने की कृपा करें। धन्यवाद।
दोस्तों, लखनऊ दिल्ली स्वर्ण ShatabdiExpress में बार बार हो रही ये अनाउंसमेंट यात्रियों का ध्यान खींच रही थी। मेरे आज तक के ट्रेन के सफ़र में शायद यह पहली बार था जब हम इस तरह की कोई अनाउंसमेंट सुन रहे थे। एक बार फिर से सुनिए इस अनाउंसमेंट को।
Coach number C9 seat number 50 पर एक यात्री की तबीयत खराब है। यदि कोई डॉक्टर साहब या डॉक्टर साहिबा यात्रा कर रही हो तो कृपया करके उनको देखने की कृपा करें। धन्यवाद।
इस अनाउंसमेंट को सुनने के बाद मेरे साथ सफ़र कर रहे डॉक्टर CS Ram और मैं अपनी सीट से उठकर कोच नंबर C9 की ओर चल पड़े। बीच के कई कोचों को पार करने के बाद हम कोच नंबर C9 पहुंच गए और उस यात्री को ढूंढा जिसकी तबीयत बिगड़ गई थी। जब हम उस यात्री के पास पहुंचे तब वो थोड़ा बेहतर महसूस कर रहा था। उस वक्त वह अपनी सीट से उठकर वॉशरूम के पास खड़ा था। हमें पता चला कि नज़दीकी कोचों से दो और डॉक्टर हमारे पहुंचने से पहले ही उसके पास पहुंच चुके थे और यात्री को देखकर उसे कुछ दवाइयां दे दी थीं। सबसे पहले पहुंचने वाले डॉक्टर थे डॉक्टर धनंजय कुमार, जो लखनऊ से टूंडला की यात्रा कर रहे थे। Doctor Dhananjay FH medical college Tundla में प्रैक्टिस करते हैं। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
तो मैं अनाउंसमेंट सुन के वहाँ पे गया सीट नंबर पे, पुलिस वालों ने मुझे वहाँ तक एस्कॉर्ट किया। फिर वहाँ पे पता चला मुझे patient के पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो मैं वहाँ उनको थोड़ा चेक किया तो बाकी चीज़ें तो नॉर्मल आ रही थी, शायद वो फूड पॉइजनिंग की वजह से या कुछ और प्रॉब्लम रही होगी। तो वहाँ पे जो ट्रेन मुझे किट प्रोवाइड किया गया उसमें मेडिसिन्स थी, बट वो काफ़ी पुरानी थी। मैक्सिमम मेडिसिन्स पे तो नाम ही नहीं दिख रहा था, न एक्सपायरी डेट थी न मैन्युफैक्चरिंग डेट थी। तो उसमें से मैंने मेडिसिन देना सही नहीं समझा, तो मैंने सोचा कि अपने पास से दे दूँ। तो फिर एक ट्रेन का एक बंदा मेरे साथ आया और वो उसको मैंने मेडिसिन दे दी और उसने patient को दे दी और अब patient बेटर फील कर रहा है।
दोस्तों, इसी ट्रेन से डॉक्टर विशाखा भी लखनऊ से दिल्ली जा रही थी। डॉक्टर विशाखा कुछ मिनट पहले ही उस यात्री को देखकर अपनी सीट पर लौटी थी और उन्होंने हमें जानकारी दी कि यात्री की हालत अब ठीक है।
patient को पेट में दर्द हो रहा था, प्रोबेबली हो सकता है कि उनको एक्यूट अपेंडिसाइटिस, अपेंडिक्स का पेन रहा हो। patient को पेन किलर्स दे दिए गए थे, patient के वाइटल्स स्टेबल थे, कोई बहुत इमरजेंसी केस नहीं था, patient अभी सही है, ठीक है।
दोस्तों, शुक्र है कि गाड़ी में उस वक्त एक नहीं कम से कम 3 डॉक्टर सफ़र कर रहे थे, जिनके समय से पहुंचने से यात्री को ज़रूरी मदद पहुंचाई जा सकी। उस वक्त हमें एहसास हुआ कि सफ़र में डॉक्टर का होना किस तरह किसी की ज़िंदगी भी बचा सकता है। दोस्तों, आजकल तो हम में से ज़्यादातर लोग ट्रेन का रिजर्वेशन ऑनलाइन कराते हैं, लेकिन आपको याद होगा कि जब हम रिजर्वेशन काउंटर पर लाइन लगाकर रिजर्वेशन कराने जाते थे तो हमें इस तरह का एक छोटा सा फॉर्म भरना पड़ता था। इस फॉर्म में ये भी लिखा होता था कि यदि आप डॉक्टर हैं तो टिक का निशान लगाएं ताकि आपात स्थिति में किसी की मदद की जा सके। भले ही डॉक्टरों की मौजूदगी से एक यात्री को वक्त रहते मदद पहुंचाई जा सकी, लेकिन ये घटना कई सवाल भी खड़े कर रही थी। क्या ट्रेन में दवाइयों और इमरजेंसी मेडिकल किट का इंतजाम था? क्या ट्रेन में प्रशिक्षित पैरामेडिकल स्टाफ मौजूद थे? क्या हमारी ट्रेनें इस तरह की आपात स्थिति के लिए तैयार हैं?
तो मान लीजिए जैसे ये चल रही है ट्रेन तो 200-300 किलोमीटर पे रुकेगी तो patient उतनी देर क्या करेगा। तो बेसिकली हमें एक बेसिक मेडिसिन किट रहनी चाहिए और बेसिक टेस्ट किट्स रहनी चाहिए, कम से कम स्टेथोस्कोप रहे, क्योंकि कोई भी डॉक्टर हमेशा कैरी करके नहीं चलता। जैसे मेरे पास ये अभी स्टेथोस्कोप नहीं है तो वो होनी चाहिए, ग्लूकोमीटर होनी चाहिए, अगर कोई patient अचानक से फेंट हो जा रहा है तो मैं उसका ग्लूकोज चेक कर सकूँ, बीपी मशीन होनी चाहिए और बाकी बेसिक मेडिसिन तो होनी चाहिए।
इसके अलावा इमरजेंसी के टाइम पे जैसे आपको एक स्ट्रेचर होना चाहिए। मान लीजिए कहीं गाड़ी स्टेशन पे रोक भी ली जाए तो क्या patient को ऐसे ही उतार लेंगे? patient को तो आपको स्ट्रेचर पे ले जाना पड़ेगा और उसके लिए फिर स्टेशन पे ट्रेंड पैरामेडिकल स्टाफ भी होना चाहिए, क्योंकि ये बाकी पैसेंजर से उम्मीद करना कि वो अपनी गाड़ी छोड़कर patient के साथ जाएंगे, ये तो ठीक नहीं है।
दोस्तों, ये घटना वाकई आंखें खोल देने वाली है। भारतीय रेल का नेटवर्क अमेरिका, चीन और रूस के बाद दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है, जिसमें हर रोज 2 करोड़ से ज्यादा लोग यात्रा करते हैं। दोस्तों, जब शताब्दी जैसी वीआईपी और छोटी दूरी की ट्रेनों में मेडिकल सेवाओं की ये हालत है, तो देश की आम ट्रेनों की स्थिति का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। दोस्तों, ये गर्व की बात है कि हमारे देश की ट्रेनों को आधुनिक और विश्व स्तरीय बनाने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, क्या हमारी ट्रेनों को आरामदायक और सुविधाजनक बनाने के साथ साथ मेडिकल इमरजेंसी जैसी स्थितियों से निपटने के लिए और ज़्यादा तैयार किए जाने की ज़रूरत नहीं है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। अगर हमारे इस व्लॉग से आपकी ट्रेन यात्रा और ज़्यादा सुरक्षित और बेहतर होती है तो इस वीडियो का मकसद पूरा हो जाएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारा हौसला बढ़ा सकते हैं। मिलते हैं जल्द ही एक नए सफ़र पर और कुछ नई ट्रेवल स्टोरीज़ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।